दोस्तों नमस्कार। आज ही के दिन यानी 22 जनवरी 2023 को संपन्न हुई बिहार में NMMS एग्जाम 2023 की परीक्षा के इतिहास के जो 35 क्वेश्चंस आए थे उनकी आंसर की हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो आप सभी लोग मिलाते चलिए कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं। लास्ट में आप लोगों को कमेंट करना है कितने क्वेश्चंस आपके सही हुए हैं। तो आइए देखते हैं। पैंतीस छत्तीस नंबर प्रश्न पूछा गया था कि पुनर्जागरण की शुरुआत सर्वप्रथम कहाँ हुई है। तो इसमें बच्चों सही ऑप्शन जो था वो थर्ड था, इटली। इटली में शुरुआत सर्वप्रथम हुई थी पुनर्जागरण की। सैंतालीस नंबर प्रश्न है, टीपू सुल्तान शासक था, तो टीपू सुल्तान बच्चों मैसूर का शासक था। ये सेकंड ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अड़तीस नंबर लिखा है कि तीन कठिया प्रथा संबंधित थी, तो तीन कठिया प्रथा बच्चों नील खेती से संबंधित थी। इसमें आपका सेकंड ऑप्शन बच्चों सही है। तो आशा है कि आप लोगों ने यही ऑप्शन लगाए होंगे। नेक्स्ट प्रश्न उनतालीस नंबर पूछा गया था कि बिरसा मुंडा की मृत्यु किस बीमारी से हुई थी, तो बिरसा मुंडा की मृत्यु जो है बच्चों हैजा नामक रोग से हुई थी। तो ये आपका थर्ड ऑप्शन इसमें राइट है। अगला है सिल्क सिटी किसे कहा जाता है, तो सिल्क सिटी बच्चों कहते हैं भागलपुर को। ये आपका फोर्थ ऑप्शन सही है। नेक्स्ट प्रश्न इकतालीस नंबर पूछा गया था कि बहाबी आंदोलन का प्रमुख केंद्र था, तो बहाबी आंदोलन का प्रमुख केंद्र की बात करेंगे तो ये पटना था। थर्ड ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। और फोर्थ नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं तो इसमें क्वेश्चन पूछा गया था कि आज़ाद हिंद फौज की स्थापना किसने की थी, तो ये क्वेश्चन बहुत ही आप आसान था, ये सेकेंड ऑप्शन इसमें सही है। बयालीस नंबर में। तैंतालीस नंबर प्रश्न की बात करते हैं तो तैंतालीस नंबर प्रश्न में पूछा गया था कि लखनऊ में अट्ठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था, तो उस समय बेगम हजरत महल, इन्होंने जो है अट्ठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की कमान संभाली हुई थी। तो इसमें आपका फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा, जिन्होंने फोर्थ ऑप्शन लगाया उनका सही है। चवालीस नंबर है चौरी चौरा कांड कहाँ पर हुआ था, तो चौरी चौरा नामक स्थान बच्चों है गोरखपुर में, और गोरखपुर पड़ता है उत्तर प्रदेश में। तो सेकंड ऑप्शन बच्चों सही है, जिन्होंने सेकंड ऑप्शन लगाया है उनका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है पैंतालीस नंबर पूछा गया था कि महात्मा गांधी ने भारत में सत्याग्रह का प्रथम प्रयोग कहाँ किया था, तो ये चंपारण था। सेकेंड ऑप्शन बच्चों सही था, इन्होंने चंपारण में सबसे पहला आंदोलन किया था। अगला प्रश्न है छियालीस नंबर, शांति निकेतन की स्थापना किसने की थी, तो शांति निकेतन की स्थापना बच्चों रविंद्रनाथ टैगोर ने की थी। ये आपका सेकेंड ऑप्शन जिन्होंने लगाया है उनका सही है। अगला प्रश्न सैंतालीस नंबर पूछा गया था कि संपूर्ण क्रांति का नारा किसने दिया है, तो संपूर्ण क्रांति का नारा बच्चों दिया था जयप्रकाश नारायण ने। ये थर्ड ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है अड़तालीस नंबर, और ये भूगोल के प्रश्न है। क्वेश्चन पूछा गया था कि सतही अपरदन का कारण क्या है, तेज पवन, नाली और पानी का तेज बहाव। तो इसमें आपका बच्चों फोर्थ ऑप्शन सही होगा, पहला और तीसरा, ठीक, तेज नाली, तेज पवन और पानी का तेज बहाव, इसके कारण क्या होता है? सतही अपरदन होता है। अगला प्रश्न है उनचास नंबर पूछा गया था कि बांगर किसे कहा जाता है? तो बांगर बच्चों कहते हैं पुराना जो जलोढ़ होता है उसको कहते हैं। तो सेकेंड ऑप्शन इसमें सही है। उनचास नंबर प्रश्न की बात करते हैं, सॉरी पचास नंबर प्रश्न है जल प्रदूषण किसे कहा जाता है? तो जल में अवांछित पदार्थ जब मिल जाते हैं तो उसको जल प्रदूषण कहा जाता है। फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है इक्यावन नंबर, पृथ्वी पर कितने प्रतिशत जल बर्फ के रूप में पाया जाता है? तो ये बच्चों हैं दो परसेंट। सत्तानवे परसेंट जल जो होता है वो समुद्रों में पाया जाता है, दो परसेंट आपका बर्फ के रूप में पाया जाता है। अगला प्रश्न है बावन नंबर बच्चों प्रश्न पूछा गया था कि थोरियम किस प्रकार का संसाधन है? तो थोरियम बच्चों ये आपका थर्ड ऑप्शन सही है, संभाव्य प्रकार का संसाधन है। और तिरपन नंबर प्रश्न में पूछा गया था कि पृथ्वी के विषुवतीय प्रदेशों में पाए जाने वाले घने वनों को क्या कहा जाता है? तो ये कहते हैं बच्चों पृथ्वी का फेफड़ा। ये पृथ्वी का फेफड़ा क्यों कहते हैं? कि यहाँ पर वृक्ष अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। जैसे अमेजन के जंगल हो गए तो इनको अमेजन के जंगलों को क्या कहते हैं? पृथ्वी का फेफड़ा कहा जाता है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चौवन, अभ्रक किस प्रकार का खनिज है? तो इसमें थोड़ा सा डाउट है, आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा कि कौन सा क्वेश्चन आप लगाए हैं, ठीक है। तो इसमें आपका राइट आंसर क्या होगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। अगला है पचपन नंबर में हीराकुंड परियोजना किस नदी पर है? तो दामोदर नदी, तुंगभद्रा, गंगा या महानदी। तो इसमें आपका फोर्थ ऑप्शन बच्चों सही है, महानदी पर है हीराकुंड परियोजना। अगला प्रश्न है छप्पन नंबर, खरीफ फसलें बोई जाती हैं। तो खरीफ की फसलें होती हैं जैसे धान है <clears throat> तो मक्का है, ये सब खरीफ की फसलें होती हैं। तो ये आपकी बोई जाती हैं जून और जुलाई में। तो ये आपका जब बरसात शुरुआत होती है तब बोई जाती हैं। तो इसमें थर्ड ऑप्शन सही था। सत्तावन नंबर प्रश्न है कि ताइवान है तो ये प्रायद्वीप है, द्वीप है, महाद्वीप है, नदी है। तो नदी तो हो नहीं सकता है, प्रायद्वीप है नहीं क्योंकि ये बीच में पड़ता है सभी देशों के मध्य में, और ये महादेश नहीं है, तो ये आपका द्वीप सही हो जाएगा। सेकेंड ऑप्शन बच्चों सही है। अट्ठावन नंबर प्रश्न बच्चों पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन बंदरगाह है? तो ये न्हावा शेवा और तूतीकोरिन और हल्दिया ये बंदरगाह हैं। और अगला प्रश्न है अट्ठावन नंबर के बाद उनसठ नंबर पूछा गया था कि भारतीय राष्ट्रीय, भारतीय राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो ये बच्चों पाँच वर्षों के लिए होता है। सेकेंड ऑप्शन आपका सही है। अगला प्रश्न है साठ नंबर, लोकसभा के सदस्य बनने के लिए न्यूनतम उम्र क्या होनी चाहिए? तो लोकसभा का बनने के लिए बच्चों आपका पच्चीस वर्ष होनी चाहिए उम्र। तो ये आपका थर्ड ऑप्शन इसमें राइट है। साठ नंबर के बाद इकसठ नंबर प्रश्न पूछा गया था कि कानून कहाँ बनते हैं? तो कानून बनते हैं बच्चों संसद में, और संसद जो है तीन भागों से मिलकर बनी होती है, राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा। तो थर्ड ऑप्शन इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा। इकसठ नंबर के बाद बासठ नंबर प्रश्न पूछा गया था कि पंचायती राज अधिनियम के अंतर्गत ग्राम कचहरी कहाँ पर स्थापित हैं? तो ग्राम कचहरी कहाँ है?
तो इसमें आपका बच्चों राइट आंसर यही है, थर्ड ऑप्शन ग्राम पंचायत स्तर पर ये स्थापित किए गए हैं। अगला प्रश्न है, देश का सबसे अंतिम अपीली न्यायालय कौन सा है? तो ये सर्वोच्च न्यायालय होता है। फोर्थ ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। तिरसठ के बाद चौंसठ नंबर प्रश्न बच्चों पूछा गया था कि एफ आई आर कहाँ दर्ज होती है? तो एफ आई आर थाने में दर्ज होती है, ये सभी को पता होगा। सेकेंड ऑप्शन बच्चों राइट आंसर है। पैंसठ नंबर प्रश्न बच्चों पूछा गया था कि मध्याह्न भोजन योजना की शुरुआत कब हुई थी? तो ये बच्चों पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में मध्याह्न भोजन की शुरुआत हुई थी। छाछठ नंबर प्रश्न है कि साधारण बोलचाल की भाषा में सार्वजनिक वितरण प्रणाली को किस नाम से जाना जाता है? तो ये बच्चों है सरकारी राशन की दुकान। ठीक, ये आपका थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा, राशन की दुकान। तो ये आपका थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सड़सठ नंबर प्रश्न पूछा गया था कि पैक्स अध्यक्ष का चुनाव निम्न में से किसके द्वारा किया जाता है? तो पैक्स के अध्यक्ष का चुनाव जनता द्वारा होता है। ये फर्स्ट ऑप्शन बच्चों राइट आंसर है। कानून का शासन का अर्थ क्या है? तो कानून का शासन का अर्थ होता है कानून सर्वोच्च है या सबसे ऊंचा है। तो थर्ड ऑप्शन आपका सही है। अड़सठ नंबर के बाद उनहत्तर नंबर प्रश्न बच्चों पूछा गया था कि अविश्वास प्रस्ताव कहाँ पेश किया जाता है? तो अविश्वास प्रस्ताव लोकसभा में पेश किया जाता है। इसमें सेकेंड ऑप्शन बच्चों बिल्कुल राइट आंसर है, लोकसभा में अविश्वास अविश्वास प्रस्ताव लाया जाता है। सत्तर नंबर प्रश्न बच्चों पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन संविधान सभा के सदस्य थे? तो राम जीवन राम, राम मनोहर लोहिया, सुभाष चंद्र बोस। तो इसमें बच्चों आपका राइट आंसर है बलदेव सिंह। फोर्थ ऑप्शन इसमें बिल्कुल राइट आंसर है। तो इस प्रकार से ये रहे इतिहास के प्रश्न। नेक्स्ट वीडियो में हम विज्ञान के प्रश्नों को हल करा देंगे। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।